सहदेवी का छोटा सा कौमर्ड पोता होता है। संत्र, शास्तर और आइरवेद में कोई महारस्टी से कम नगी है। अपने दिव्य गुटों के खारन आइरवेद के गरन्थों में बताई गई है। इसके कई दिव्य गुट में है जिसके कारण इसे देवी पजом मिला और इसके अउस्वास्थिय गुनों का उपयोग कई स्वास्थ्य समझिया के उप्चर में किया जाता। इसकी कई जातिया विशेस ता एक पती है। आएं इस पोद्रे की विश्थुरुत जानकाई को गहराई से समत्रे। सहदेरी का पोधा आयर्वेधिक टीकिसा पज़त्ती में बहुत महत प्रूण खान रखता है। सहदेरी का पोधा एक अउसदिये जड़ी भूटी है जिसे विपिल भासाओं में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। वानस्पतिक नाम वर्णोनिया साइनेरिया है। कुल का नाम एस्टेरेशी है। संस्कुर्ट में सहदेवी, दंदोत्पला, सहदेवा, महाबला और गोवन्दनी है। विश्वम जवर्ण नासिनी और विश्वदेवा। हिंदी में सदोई, सदोडी और सहदेईया। विजर्याती में सहदेवी, केदर्ड। इसे अंग्रेजी में लिटन आयर्वीर कहा जाता है। सहदेवी की पेहचा, सहदेवी की पत्तिय लग्व 2-5 cm लंबी होती है। इन पत्तियों का रंग हलका हरा होता है। और किनारे पर थोड़ी दरारे होती है। इसका तना पत्ला और सिधा होता है। जिसमें हलकी सी रोय होती है। यह गादे हरे रंका होता है। इसके फूल छोटे होते हैं। हलके सफे और ब्यैंगनी रंके होते हैं। जो उच्छों में लिखाई देते हैं। उष्णम, लगू, रूक्स तथा कप वार समख होती। यह वातानु लोव, निंद्राकार, मुत्रकुच, विशम जवत तथा सिंगम नासक है। इसके बीच विशग्न, रूमीहर तथा कटू होते हैं। इसके पुश्प का प्रयोग मेत्र की स्लेश्मिक, कला, सोच, एवन जवर एवन वाधप्रकुव के उप्चार के लिए हित करे। अवसद यह प्रयोग मात्रा एवन विधी। बुखार का करे इलाद। आयर्मेजाच चारीए बताते हैं कि सहजरी का इस्त्मा बुखार को दूर करने के लिए किया जाता है। मुखार होने पर इसकी जड़ और तने से तयार हुए काड़े को मरीज को दिया जाता है। मरीज को एक बार में 50-60 ml काड़ा पीने के लिए देते हैं। इससे मुखार की परेशानी दूर हो सकती है। सहदेरी की मूल को सीर में बाधने से विसम जवर का समन होता है। तथा नील अच्छी आती। गुर्दे की पत्री सहदेरी के तनों और जड़ों से तयार काड़े को। पीने से गुर्दे की पत्री भी ठीक हो सकती। आइड़ेजाचारिय के मुतामिक नियमित रूप से 40-50 ml सहदेरी का काड़ा पीने से खिल्णी में होने वाली पत्री की समस्या ठीक होती। अनिंद्रा को करे गायत। इन दिनों अनिंद्रा की शिकायत कम होनों के लोगों को भी हो रही। अनिंद्रा की परेशानी को दूर करने के लिए आप सहदेरी का इस्तमाल कर सकते। इससे आपकी यह परेशानी कुछी समय में ठीक हो सकती। अनिंद्रा होने पर सहदेरी की जड़ को गाठा पेस्ट तैयार कर ले। अब इस पेस्ट को अपने सीड़ पर लगाए, इससे अनिद्रा की परिशनी दूर हो सकती, घाम और सुजन को करे कम, सरील में घाम और सुजन होने पर सहजेरी का वोधा आपके लिए गुणकारी साविच हो सकती, इसके लिए सहजेरी की पत्तियों और तने का पेस्ट सैयर कर लीजिए, और इसे अपने प्रभावी स्थान पर लगाए, इससे सुजन और गाव से राहत मिलती है, आतो के कीड़ों से राहत, तहजेरी का काड़ा पीने से आतों में कीड़ों की समस्या सुटकरा मिल सकता है, इसके लिए आपको नियमित रूप से प्रिश से 40 मिली रिट खुजली, और त्वचा रोग फीक होते हैं, यह त्वचा की जलन और सुजन को भी हम करता है, तहरेरी का उप्यों कैसे करें, काड़ा, सहरेरी की पत्यों और जड़ों से काड़ा मना कर पिया जा सकता है, जो विभिन स्वास्त समस्या में लापकरी होता है, पत्यों का रस, सहीपी न का सर्षा नी का सकता है पेस्ट जले ह्मात्रा का ज्यान सहीथिक हानी का लिए इसका सिविक मात्रा में करें, अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो, तो अपने मित्रों और परीजनों को सेर करें, ताकि वह भी अपने जीवन में लाब उठां करें, इसी के साथ जई धन्मंतरी वंदे मात्रा